दोस्तों, जब आप अपना वज़न कम करना चाहते हैं तो सबसे पहली अप्रोच लोगों की होती है कि वो खाना पीना छोड़ देते हैं, अपने आप को भूखा रखते हैं और ये सोचते हैं कि इससे उनका वज़न कम हो जाएगा। जान लीजिए कि ये साइंटिफिकली बिल्कुल एक गलत अप्रोच है और अगर इस तरह से आप अपना वज़न घटाना चाहते हैं तो इससे आपका वज़न तो कम हो या ना हो वो एक अलग चीज़ है, लेकिन आप बहुत ज़्यादा बीमार ज़रूर पड़ जाएंगे। बहुत सारे लोग मुझसे पूछते हैं कि उनको वज़न घटाने के लिए क्या करना चाहिए और मेरा हमेशा यही जवाब होता है कि आपको अपने आप को भूखा नहीं रखना है, आपको सही चीज़ों को खाना है और गलत चीज़ों को खाना छोड़ देना है। आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ छः ऐसी चीज़ों के बारे में जिनको अगर आप खाना छोड़ देंगे तो आपका वज़न बहुत ही तेज़ी के साथ कम भी होगा और मेंटेन भी रहेगा। सबसे पहली चीज़ जो कि हर एक उस इंसान को खाना छोड़ देना चाहिए जो कि अपना वज़न घटाना चाहता है वो है वाइट शुगर, रिफाइंड शुगर या आप जिसको कहते हैं चीनी। दोस्तों, चीनी एक बहुत ही बुरी चीज़ है। इनफैक्ट ये एक तरह का वाइट पॉइजन है जो कि आपकी बॉडी के अंदर बहुत सारी अलग-अलग बीमारियां पैदा कर सकता है। चीनी के अंदर ना तो कोई फाइबर होता है, ना कोई मिनरल होता है, ना ही कोई विटामिन होता है और ना ही कोई और अलग तरह का न्यूट्रिएंट होता है। सिर्फ और सिर्फ प्योर कैलोरीज इसके अंदर होती हैं। यानी इसको अगर आप खाएंगे तो कोई न्यूट्रिशन आपको नहीं मिलेगा, लेकिन कैलोरीज आपको भरपूर मिलेंगी और ये कैलोरीज आपकी बॉडी के अंदर जाके फैट में बदल जाती हैं और आपके मोटापे को बढ़ा देती हैं। तो अगर आप अपना वज़न घटाना चाहते हैं, सबसे पहले इस चीनी को खाना छोड़ दीजिए। चीनी आप मेनली खाते हैं चाय के अंदर डाल के या कॉफ़ी के अंदर डाल के, तो इसको बिल्कुल भी छोड़ दीजिए, फीकी पीजिए या फिर उसके अंदर आप दूसरे जो नेचुरल स्वीटनर्स होते हैं वो इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा कैंडी, स्वीट्स या चॉकलेट्स या इस तरह की जो भी चीज़ें हैं जिनके अंदर शुगर का इस्तेमाल होता है उनको आपको बिल्कुल छोड़ देना है। यकीन मानिए, सिर्फ एक शुगर को छोड़ देंगे अगर आप सिर्फ 20 से 25 दिन के लिए, तो आपका वज़न कम से कम 1 से 2 किलो अपने आप बिना कुछ किए कम हो जाएगा। दूसरी चीज़ जो कि आपको खानी छोड़नी है वो है मैदा और मैदे से बनी हुई दूसरी चीज़ें। दोस्तों, मैदा एक फाइन पाउडर होता है जो कि गेहूं से बनाया जाता है। एक तरह का गेहूं का आटा ही है, लेकिन इसको इतना फाइन कर देते हैं कि इसके अंदर जितना भी मौजूद फाइबर होता है वो सब का सब अलग हो जाता है और इस प्रोसेसिंग के दौरान मोस्टली जितने भी न्यूट्रिएंट्स गेहूं के अंदर होते हैं वो भी ज़्यादातर ख़त्म हो जाते हैं। तो बचता क्या है? बचता है सिर्फ प्योर कैलोरीज। ये मैदा जो है ये आपकी आंतों में जाके चिपक जाता है और वहाँ पर कॉन्स्टिपेशन पैदा कर देता है, गैस और एसिडिटी पैदा करता है और इसकी वजह से आपका पेट चढ़ता है, ज़्यादा मोटा दिखता है और आपकी बॉडी के अंदर फैट का डिपोजिशन भी बढ़ने लगता है। तीसरी चीज़ जो कि आपको बिल्कुल भी नहीं खानी है वो है पैकेज्ड फूड्स, यानी ऐसे फूड्स जो कि पैकिंग में आते हैं, सील पैक किसी बड़ी खूबसूरत सी चीज़ में आते हैं जो देख के आपका दिल ललचा जाता है। दोस्तों, अगर आपने कभी चिप्स खाए हैं, जो कि I am sure बिल्कुल खाए होंगे कभी ना कभी, और उस चिप्स के पैकेट को आपने देखा होगा तो आप देखेंगे कि वो जो चिप्स का पैकेट है वो एकदम फूला हुआ गोलगप्पा जैसा होता है।
नेक्स्ट टाइम आप जब भी कभी चिप्स खाएं तो एक बार उसको गौर से देखना और दिल में सोचना कि अगर ये चिप्स आप खाएंगे तो आपका पेट भी ऐसा गोलगप्पा जैसा हो जाएगा, मोटा हो जाएगा। तो थोड़ा सा शायद इससे आपको मोटिवेशन मिलेगा इसको नहीं खाने का। जितने भी पैकेज्ड फूड्स होते हैं, चाहे वो चिप्स हों, चाहे वो कुरकुरे हों, चाहे वो मैगी हो या कोई भी और ऐसा आइटम हो जो कि पैकेजिंग में आता है, रेडी टू कुक होता है या फिर दो एक मिनट में तैयार हो जाता है उबाल कर या हल्का सा तलकर, वो आपको बिल्कुल भी नहीं खाना है। पैकेज्ड फूड्स के अंदर बहुत सारे प्रिजर्वेटिव्स होते हैं, बहुत सारे केमिकल्स होते हैं, बहुत सारे आर्टिफिशियल फ्लेवरिंग एजेंट्स होते हैं, बहुत सारी शुगर भी हो सकती है, बहुत सारा सॉल्ट भी हो सकता है और बहुत सारा ट्रांस फैट भी इसके अंदर होता है। ये सभी चीज़ें आपके मोटापे को तो बढ़ाती ही हैं, इसके साथ साथ आपके अंदर बहुत सारी बड़ी बड़ी बीमारियां जैसे कि डायबिटीज़, थायराइड प्रॉब्लम्स और हाई ब्लड प्रेशर जैसी बीमारियां भी पैदा कर सकती हैं और आपकी नसों के अंदर ब्लॉकेज भी पैदा कर सकती हैं। दोस्तों, बाकी की बची दो चीज़ों के बारे में जानने से पहले आइए जान लेते हैं एक बहुत ही बढ़िया नेचुरल सप्लीमेंट के बारे में जो कि आपको वज़न घटाने में, वेट लॉस करने में एडिशनल हेल्प कर सकता है। जी हाँ दोस्तों, Fytika कंपनी का एक प्रोडक्ट आता है, एक सप्लीमेंट आता है वेट लॉस का, जिसका नाम है लेट इट मेल्ट। ये एक नेचुरल सप्लीमेंट है जो कि आपकी बॉडी के अंदर एक्सेस फैट को कम कर सकता है और आपको वज़न घटाने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प कर सकता है। ये आपकी एपेटाइट को रेगुलेट करता है, यानी जिन लोगों के अंदर बहुत ज़्यादा भूख लगती है, बार बार मंचिंग करने का दिल करता है, उन लोगों की इस एक्सेस भूख को ये सप्रेस कर देता है, जिसकी वजह से आप कम खाना खाते हैं, आपका पेट जल्दी भर जाता है और कैलोरी इंटेक आपका कम हो जाता है, जिसकी वजह से वेट लॉस होता है। इसके अलावा इसके अंदर बहुत सारे ऐसे इंग्रेडिएंट्स भी हैं जो कि आपकी बॉडी के अंदर, आपकी आंतों के अंदर फैट के एब्जॉर्प्शन को कम कर देते हैं, जिसकी वजह से अगेन आपको वेट लॉस करने में काफ़ी ज़्यादा मदद मिलती है। इसके अंदर triphala, garcinia cambogia, green coffee bean extract और काली मिर्च जैसे कुछ नेचुरल इंग्रेडिएंट्स हैं जो कि आपकी बॉडी के अंदर फैट लॉस करने के लिए, फैट के एक्युमुलेशन को रोकने के लिए साइंटिफिकली प्रूवन है। Fytika let it melt एक कंप्लीटली नेचुरल और सेफ प्रोडक्ट है जिसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। बेस्ट रिजल्ट्स के लिए आप इसको दिन में दो टाइम लीजिए। एक टैबलेट आप ले लीजिए दोपहर का खाना खाने से आधा घंटे पहले और एक टैबलेट आप ले लीजिए रात का खाना खाने से आधा घंटे पहले। इसको आप हल्के गर्म पानी से लीजिए। और अगर आप चाहते हैं कि आपको रिजल्ट्स और भी ज़्यादा बढ़िया मिलें तो आप अपनी दिन भर की जो पानी की इंटेक है, वाटर इंटेक है, उसको बढ़ा दीजिए। इस प्रोडक्ट के साथ अगर आप रोज़ाना एक से डेढ़ लीटर या दो लीटर तक पानी पी लेते हैं तो उससे इसका एब्जॉर्प्शन और भी ज़्यादा आपकी बॉडी में होगा और आपको रिजल्ट्स जो हैं वो और भी ज़्यादा बढ़िया मिलेंगे। इस प्रोडक्ट के बारे में अगर आप और ज़्यादा जानना चाहते हैं या इसको परचेज़ करना चाहते हैं तो सभी लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पिन कमेंट में मिल जाएंगे, तो वहाँ से क्लिक करके आप इसके बारे में और ज़्यादा जान भी सकते हैं या अगर चाहें तो इसको परचेज़ भी कर सकते हैं। चलिए अब वापस आते हैं अपने मेन टॉपिक पर और बात करते हैं नेक्स्ट आइटम के बारे में जो कि है फ्राइड फूड। दोस्तों, फ्राइड फूड्स यानी तली हुई चीज़ें जितनी भी हैं ये आपकी सेहत के लिए नुकसानदेह होती हैं और मोस्टली जितने भी लोग वेट लॉस करना चाहते हैं वो इनको अवॉइड करते हैं। लेकिन यहाँ बताना इसलिए ज़रूरी है ताकि आपको ध्यान रहे।
दोस्तों, फ्राइड फूड्स जो हैं ये इनके अंदर कैलोरीज बहुत ज़्यादा होती हैं और इसी वजह से ये आपकी बॉडी के अंदर फैट एक्युमुलेशन करती हैं, मोटापे को बढ़ा देती हैं। इसके साथ साथ ये डाइजेस्ट करने में भी मुश्किल होती हैं, तो उसकी वजह से आपके अंदर गैस, एसिडिटी और ब्लोटिंग की शिकायत होती है। और इसके साथ साथ क्योंकि इनके अंदर ट्रांसफैट्स भी बढ़ जाते हैं, जितने भी ऑयल्स होते हैं अगर आप उनको बहुत ज़्यादा गर्म करते हैं, बार बार गर्म करते हैं और उसमें कोई चीज़ डीप फ्राई करते हैं तो उससे ट्रांसफैट्स पैदा हो जाते हैं और ये ट्रांसफैट्स जो हैं ये आपकी नसों के अंदर जम के हार्ट ब्लॉकेज और दूसरी प्रॉब्लम्स आपके अंदर पैदा कर सकते हैं। तो किसी भी तरह का कोई फ्राइड आइटम, चाहे समोसा हो, चाहे टिक्की हो, चाहे के का चिकन हो या फ्रेंच फ्राइज हो या कुछ भी चीज़ हो, ये आपको बिल्कुल भी नहीं खानी है। नो डाउट ये थोड़ा सा मुश्किल होता है क्योंकि बहुत टेम्पटिंग होते हैं इस तरह के खाने, बहुत दिल करता है इनको खाने का, लेकिन अगर आप इनको अवॉइड करेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा वेट लॉस के लिए। पांचवी चीज़ है वाइट राइस और रोटी, यानी चावल और रोटी। अब ये पॉइंट थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है क्योंकि ये दोनों ही चीज़ें हमारी डाइट का एक मेजर पोर्शन होती हैं और इनको छोड़ना कोई आसान काम नहीं है। लेकिन दोस्तों परेशान मत होइए क्योंकि मैं आपको इन्हें छोड़ने को नहीं कह रहा हूँ, आपको इन्हें छोड़ना नहीं है बल्कि थोड़ा सा मॉडिफाई कर लेना है। अब मॉडिफाई कैसे करना है, आपको अगर गेहूँ की रोटी रेगुलरली खाते हैं तो आपको उसको थोड़ा सा बदल लेना है। आपको एक महीने में हर हफ्ते अलग अलग तरह की रोटी इस्तेमाल करनी है। पहले हफ्ते आप मान लीजिए गेहूँ की रोटी ले लीजिए, दूसरे हफ्ते आप ले लीजिए रागी की रोटी, तीसरे हफ्ते आप ले लीजिए चने की रोटी और चौथे हफ्ते ले लीजिए आप जौ की रोटी। अगर आप प्योर गेहूँ की रोटी इस्तेमाल करते हैं और सिर्फ उसी को इस्तेमाल करते हैं तो उससे क्या होता है, आपकी बॉडी के अंदर फैट का एक्यूमुलेशन बढ़ने लगता है, क्योंकि गेहूँ जो है इसके अंदर कैलोरीज बहुत ज़्यादा होती हैं और ये बाकी जो ग्रेन्स मैंने आपको बताए हैं ये मोस्टली मिलेट की कैटेगरी में आते हैं, तो इनके अंदर कार्बोहाइड्रेट्स यानी कैलोरीज कम होती हैं और फाइबर ज़्यादा होता है और दूसरे न्यूट्रिएंट्स ज़्यादा होते हैं, तो उससे आपके अंदर न्यूट्रिशनल वैल्यू बढ़ती है, आपकी बॉडी के अंदर फाइबर की क्वांटिटी बढ़ जाती है और आपके जो कैलोरी इंटेक है वो कम हो जाता है, जिससे आपको वेट लॉस करने में मदद मिलेगी। इसके अलावा वाइट राइस यानी जो पॉलिश्ड राइस हम लोग आमतौर पे खाते हैं, ये भी वज़न बढ़ाने का बहुत ज़्यादा काम करते हैं, तो इनको भी आपको अवॉइड करना है। वाइट राइस की जगह आप चाहें तो ब्राउन राइस इस्तेमाल कर सकते हैं। आजकल ब्लैक राइस भी आ रहे हैं तो वो भी आप चाहें तो ले सकते हैं अगर आपके यहाँ अवेलेबल हैं, अदरवाइज़ आप किनोवा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लास्टली जितने भी हाई कैलोरी फूड्स होते हैं इनको भी आपको अवॉइड करना चाहिए। अब ये बड़ ऑब्वियस सी बात है कि जितने भी हाई कैलोरी फूड्स हैं वो आपके अंदर कैलोरी बढ़ाएंगे और मोटापे को बढ़ाएंगे, लेकिन अक्सर हम लोग इसके बारे में नहीं जानते हैं। देखिए क्या हाई कैलोरी फूड्स का मतलब है कि जैसे सॉफ्ट ड्रिंक्स हैं, ये बहुत हाई कैलोरी होती है, इनके अंदर बहुत ज़्यादा शुगर पाई जाती है, फाइबर बिल्कुल नहीं होता है, न्यूट्रिएंट बिल्कुल नहीं होते हैं। इसी तरह से सोडा है, सोडे के अंदर बहुत ज़्यादा कैलोरीज होती हैं लेकिन न्यूट्रिशन नील होता है। इसी तरह से जो फ्रूट जूसेस पैकेज्ड वाले आते हैं, वैसे तो जो फ्रेश फ्रूट जूसेस हैं वो भी आपको अवॉइड करने चाहिए क्योंकि उसके अंदर से फाइबर निकल जाता है, लेकिन जो पैकेज्ड फ्रूट जूस होते हैं वो तो ज़्यादा ही बुरे होते हैं क्योंकि उसके अंदर कई बार प्रिजर्वेटिव्स मिले होते हैं, कई बार इसके अंदर कुछ फ्लेवरिंग एजेंट्स डाले हुए होते हैं और कई बार इसके अंदर शुगर भी मिली हुई होती है। तो इस तरह के पैकेज्ड जूसेस से भी आपको बचना चाहिए।
जितनी भी आइसक्रीम्स हैं इनके अंदर बहुत ज़्यादा कैलोरीज होती हैं, न्यूट्रिशन बिल्कुल ना के बराबर होता है, तो इनको भी आपको अवॉइड करना चाहिए। केक्स, पेस्ट्रीज, पास्ता, ये भी आपको बिल्कुल भी नहीं लेने चाहिए क्योंकि इनके अंदर भी कैलोरीज बहुत ज़्यादा होती हैं। जितनी भी एनर्जी ड्रिंक्स होती हैं, जैसे कि रेड बुल है या और बहुत सारे आजकल ब्रांड्स आ रहे हैं, और स्पेसिफिकली हमारे जो यंगस्टर्स हैं वो बहुत ज़्यादा स्वैग के साथ इनको इस्तेमाल करते हैं, तो इनके अंदर भी बहुत ज़्यादा कैलोरीज होती हैं, इनको भी आपको बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। इसके अलावा एक और बहुत कॉमन सी चीज़ है जिसका चलन धीरे धीरे आजकल बढ़ता जा रहा है, वो है एनर्जी बार्स, प्रोटीन बार्स। जितनी भी एनर्जी बार्स और प्रोटीन बार्स हैं वो आपको लगता है देखने में कि बहुत हेल्दी हैं, आपको न्यूट्रिशन देती हैं, प्रोटीन देती हैं, लेकिन असल में ये आपको नुकसान पहुंचाती हैं। इनके अंदर बहुत ज़्यादा कैलोरीज होती हैं और अगर इनको आप रेगुलरली इस्तेमाल करते हैं तो उससे आपका वज़न बढ़ने लगता है, तो इनको भी आपको अवॉइड करना चाहिए। मैं आपको एश्योर कर सकता हूं कि अगर इन चीज़ों को आप खाना छोड़ देंगे तो बिना कुछ किए ही आपका काफ़ी हद तक वज़न कम होने लगेगा। लेकिन वज़न कम करना कोई मैजिक नहीं है, कोई जादू नहीं है, ओवरनाइट वज़न आपका कम नहीं होता है। वज़न जो है वो हमेशा ग्रेजुअली आपका कम होना चाहिए, तभी वो सस्टेन रहेगा। और ग्रेजुअली कम होने के लिए आपको बहुत ज़्यादा लंबे समय तक अपने आप को मोटिवेट रखना पड़ता है। तो इन चीज़ों को खाना छोड़ दीजिए, इनके साथ साथ आप हल्की फुल्की एक्सरसाइज भी ज़रूर कीजिए और अपने आप को रिलैक्स रखिए, स्ट्रेस से बचिए और अच्छा खाना खाइए। I am sure कि इन चीज़ों को फॉलो करने से आपको Weight Loss करने के साथ साथ अपनी सेहत को भी इम्प्रूव करने में मदद मिलेगी। मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सभी के साथ शेयर कीजिए। मैं आपसे मिलूंगा एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.